हेलो एवरीवन, इस वीडियो में हम इंग्लिश beehive बुक का चैप्टर नंबर वन पढ़ेंगे of class ninth, The fun they had. इसके राइटर कौन है? इसाक एसिमव। इसमें हम इस चैप्टर की होल समरी पढ़ेंगे और लास्ट में आपको कुछ मैं वर्ड मीनिंग बताऊंगा और एक दो क्वेश्चन डिस्कस करेंगे। शायद क्वेश्चन इस वीडियो में डिस्कस ना हो पाए तो नेक्स्ट वीडियो में हम इसके क्वेश्चन आंसर डिस्कस करेंगे। ठीक है, तो समरी स्टार्ट करते हैं। तो 17 मई 2157 के दिन, ये ईयर है 2157 के दिन, टॉमी को एक वास्तविक पुस्तक मिली। यहाँ वास्तविक पुस्तक का क्या मतलब है? रियल बुक। रियल बुक मतलब कि जैसे हमारी बुक्स होती हैं कि पेजेस के ऊपर प्रिंटेड, प्रिंटेड बुक्स, तो उसको ऐसी पुस्तक मिली। उसने इसे मार्गी को दिखाया। मार्गी 11 वर्ष की थी। इससे पहले उसने कभी भी वास्तविक पुस्तक नहीं देखी थी। एक बार उसने अपने दादाजी से वास्तविक मुद्रित पुस्तकों के बारे में सुना था। मुद्रित का मतलब होता है छपी हुई। यह एक बहुत पुरानी पुस्तक थी। इसके पन्ने पीले और सलवटों वाले हो गए थे। उन्होंने इसके पन्नों को पलटा और उन्हें पढ़ा। टॉमी को ये बिल्कुल व्यर्थ की बात लगी। उनके पास छपी हुई पुस्तकें नहीं थी। उनकी पुस्तकें टेलीविज़न के पर्दे पर चमकती थी। टॉमी, जो कि तेरह वर्ष का था, मार्गी की तुलना में टेलीविज़न के पर्दे पर अधिक पुस्तकें पढ़ चुका था। टॉमी ने मार्गी को बताया कि यह पुस्तक स्कूल के बारे में है। मार्गी हमेशा से ही स्कूल से घृणा करती थी। उसका स्कूल उसके घर पर एक कमरे में स्थित था। यह उसके शयन कक्ष से अगले कमरे में स्थित था। शनिवार और, और रविवार के दिनों को छोड़कर उसका तकनीकी शिक्षक प्रतिदिन टेलीविज़न के पर्दे पर एक निर्धारित समय पर चमकता था। उसे अकेले ही उसके सामने उपस्थित होना पड़ता था। यह तकनीकी शिक्षक उससे पूछता था, उसे गृह कार्य देता था और उसे चेक करता था। वह परीक्षा पत्रों को भी चेक करता था और उनके अंक देता था। मार्गी का तकनीकी शिक्षक उसे एक के बाद एक टेस्ट देता देता रहता था। मार्गी का प्रदर्शन बद से बदतर होता जा रहा था। उसकी माँ ने काउंटी इंस्पेक्टर को बुला भेजा। काउंटी इंस्पेक्टर वो होता है जो ये तकनीकी टीचर को चेक करता है। उसने तकनीकी शिक्षक की गति को एक औसत दस वर्ष के बच्चे के स्तर पर कर दिया। मतलब कि उसने उस शिक्षक, उसने शिक्षक की जो गति है, उसकी जो स्पीड है, एक दस साल के बच्चे, जो दस साल का एवरेज बच्चा होता है, उसके मेंटल लेवल पर सेट कर दिया। टामी ने मार्गी को बताया कि सैकड़ों वर्ष पूर्व यहाँ पुरानी किस्म के स्कूल हुआ करते थे। वे स्कूल विशेष किस्म के भवनों में स्थित होते थे। उन स्कूलों में पुरुष अध्यापक पढ़ाते थे, मतलब कि मैन पढ़ाते थे, इंसान पढ़ाते थे। क्षेत्र के सभी बच्चे वहाँ जाते थे और एक जैसा सबक सीखते थे, एक जैसा पाठ पढ़ते थे, ठीक है। मार्गी ने सोचा कि उन स्कूलों में अध्ययन करना बहुत रोचक होता होगा। वह उन रोचक स्कूलों के बारे में पढ़ना चाहती थी। तभी मार्गी की माँ ने उसे स्कूल में उपस्थित होने के लिए बुला लिया। जो मार्गी का स्कूल था वो उसके घर में ही होता था, ठीक है, घर में एक कमरे में होता था जो उसके बेडरूम के नेक्स्ट था, ठीक है। मार्गी स्कूल में उपस्थित नहीं होना चाहती थी, परंतु वह अनिच्छापूर्वक स्कूल कक्ष के अंदर गई। उसकी इच्छा नहीं थी तब भी वो कक्ष के अंदर गई। यह उसके शयन कक्ष से आगे कमरे में स्थित था। जो उसका बेडरूम था उससे नेक्स्ट वाले कमरे में उसका स्कूल था। जो उसका मैकेनिकल टीचर था, तकनीकी शिक्षक को क्या कहते हैं, मैकेनिकल टीचर जो था कार्यरत अवस्था में था और उसकी प्रतीक्षा कर रहा था। उसने मार्गी से कहा कि वह उचित दराज में अपना गृह कार्य डाले। एक ऐसा दराज होता था जिसमें उसको अपना काम डालना पड़ता था, अपना होमवर्क डालना पड़ता था, जिससे जिसके बाद वो मैकेनिकल टीचर उसे चेक करता था। मार्गी ने एक भरी भारी सांस के साथ ऐसा किया। तकनीकी शिक्षक उसे गणित विषय का भिन्न वाला पाठ पढ़ा रहा था, लेकिन मार्गी पुराने ज़माने के स्कूलों और उनमें होने वाली रोचकता के विषय में सोच रही थी कि जबकि जो तक, तकनीकी शिक्षक था उसे क्या पढ़ा रहा था, मैथ्स पढ़ा रहा था, पर जो मार्गी थी वो पुराने स्कूलों के बारे में सोच रही थी कि वहाँ से दूर दूर से बच्चे आते हैं, पढ़ते हैं, कितने खुश रहते हैं, खेलते हैं, तो उनके बारे में सोच रही थी। वह सोच रही थी कि वो बहुत ही ज़्यादा रोचक होएगा, बहुत ज़्यादा अच्छा होएगा वो स्कूल, ठीक है। अब हम समरी हो गई है, अब इसकी हम वो करते हैं वर्ड मीनिंग्स, ठीक है। तो ये वर्ड मीनिंग करते हैं। तो पहला वर्ड मीनिंग क्या है, रियल। रियल का मतलब होता है वास्तविक, असली। दूसरा है क्रिंकली, ये C R I N K L Y, जिसका मतलब होता है सलवटों वाला। नेक्स्ट है स्कॉर्नफुल, जिसका मतलब है घृणा का भाव होना। नेक्स्ट है एटिक, जिसका मतलब है अटारी। अटारी क्या होती है? जैसे आपकी छत है, छत से जो नीचे वाला पोर्शन होता है, थोड़ा सा नीचे वाला, जिसको आप स्टोर की तरह यूज़ करते हो, उसको कहते हैं एटिक या अटारी। नेक्स्ट क्या है? अरिथमेटिक। अरिथमेटिक का मतलब होता है अंक गणित। अरिथमेटिक का मतलब होता है अंक गणित। एक ऐसा सब्जेक्ट जो जिसमें नंबर्स की स्टडी हो, उसको कहते हैं अरिथमेटिक। नेक्स्ट है टक्ड। टक्ड का मतलब होता है दबाना। नेक्स्ट है गेड, स्पीड सही करना। बिनेथ, जिसका मतलब होता है के नीचे। स्लोट, जिसका मतलब होता है दराज, जिसमें वो अपना होमवर्क रखती थी मार्गी। लोफ्टिली, इसका मतलब होता है विशिष्ट अंदाज में या सुपीरियर वे, वे में। डिस्प्यूट, जिसका मतलब होता है असहमति। असहमति का मतलब क्या होता है? किसी बात से सहमत ना होना, डिसअग्री होना। नेक्स्ट है नॉन चैलेंटली, अनिच्छापूर्वक, कि इच्छा से नहीं अनिच्छापूर्वक, कि किसी बात में इच्छा ना होना। और लास्ट है लिट अप। लिट अप का मतलब होता है प्रकाशित होना। ठीक है, तो जी आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो आप सब्सक्राइब चैनल को ज़रूर करना।